केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah मध्यप्रदेश के दौरे पर एक बार फिर से आ रहे हैं। Amit Shah 16 अक्टूबर को पहले ग्वालियर जाएंगे और उसके बाद भोपाल आएंगे। ग्वालियर में वो राजमाता विजय राजे सिंधिया एयरपोर्ट टर्मिनल का शुभारंभ करेंगे। उसके बाद वो एक जनसभा को भी संबोधित करेंगे। यहां से वो जय विलास पैलेस जाएंगे। दरअसल केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने उनसे जय विलास पैलेस जाने का आग्रह किया था, जिसको मानते हुए उन्होंने स्वीकार किया कि वो जय विलास पैलेस का दौरा जरूर करेंगे। अब ये दौरा राजनीतिक गलियारों में चर्चा का विषय बना हुआ है। दरअसल ज्योतिरादित्य सिंधिया को मध्यप्रदेश की राजनीति में भावी बड़े नेता के तौर पर देखा जा रहा है। अभी वो केंद्र सरकार में मंत्री हैं, लेकिन मध्यप्रदेश में उनकी भूमिका को लेकर लगातार चर्चाएं चलती रहती हैं। ऐसे में जब मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान अपनी चौथी पारी में चल रहे हैं, आगे आने वाले समय में चेहरा कौन होगा इसको लेकर के राजनीति अपने चरम पर है, क्योंकि 2023 में मध्यप्रदेश में चुनाव होने हैं। ऐसे में इस दौरे को उससे जोड़कर भी देखा जा रहा है। हालांकि ज्योतिरादित्य सिंधिया के जय विलास पैलेस के दौरे के बाद जब Amit Shah वहां से फ्री हो जाएंगे, उसके बाद वो भोपाल आएंगे। भोपाल आकर यहां पर वो मध्यप्रदेश में पहली बार हो रहे एमबीबीएस के हिंदी कोर्स का शुभारंभ करने जा रहे हैं। दरअसल हिंदुस्तान में लंबे समय से इस बात की चर्चा थी कि बड़े टेक्निकल कोर्सेज को हिंदी में लॉन्च किया जाए, जो कि हिंदी को आगे बढ़ाने में मददगार साबित होगा। इसी सिलसिले में मध्यप्रदेश सरकार ने यह तय किया था कि वो सबसे पहले एमबीबीएस की पढ़ाई को हिंदी में लॉन्च करेंगे और बीते एक साल के अंदर मेहनत करके तीन विषयों को उन्होंने हिंदी में ट्रांसलेट किया है। ये विषय हैं एनाटॉमी, फिजियोलॉजी एंड बायोकेमिस्ट्री। इन तीनों विषयों के कोर्स को हिंदी में ट्रांसलेट करने के बाद अब इनकी किताबें पब्लिश होकर आ रही हैं, जिसकी लॉन्चिंग 16 तारीख को केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah द्वारा कराई जाएगी। सरकार का यह तर्क है कि कई देश ऐसे हैं जैसे कि चीन, जापान, जर्मनी, रशिया, कोरिया, ये सारे जितने भी देश हैं ये अपनी भाषा में कोर्सेज को संचालित करते हैं, इसीलिए हिंदुस्तान को भी ये करना चाहिए। ऐसे में हिंदी भाषा को आगे बढ़ाने के लिए एक महत्वपूर्ण कदम माना जा रहा है।